Hi guys, BSc nursing का नंबर वन चैनल Study Medium में आप सभी का स्वागत है। अगर bsc nursing का आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सभी को क्लासेज एक साथ देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ पे आपको कोर्स भी मिल जाएगी जो सबसे सस्ती होगी। वहाँ पे आपको Pdf भी मिलेगा। अगर ये Pdf आप पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, रेक्टल थर्मामीटर के बल्ब का आकार कैसा होता है? गोल, त्रिभुजाकार, नुकीला या चौकोर? तो रेक्टल थर्मामीटर के बल्ब का आकार गोल होता है। Option B is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। आँख के फंडस को देखने की प्रक्रिया कहलाती है ऑप्थैल्मोस्कोपी, एंथ्रोस्कोपी, लैरिंगोस्कोपी या ब्रोंकोस्कोपी। तो आँख के फंडस को देखने की प्रक्रिया ऑप्थैल्मोस्कोपी कहलाती है। Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कौन सा डायग्नोस्टिक टेस्ट आँख की बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाता है? कोलोनोस्कोपी, प्रोक्टोस्कोपी, लैप्रोस्कोपी या फंडोस्कोपी। तो फंडोस्कोपी डायग्नोस्टिक टेस्ट आँख की बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाता है। Right answer option D. Next question है, एब्डोमिनल वॉल से होकर एब्डोमिनल आंखों को देखना क्या कहलाता है? गैस्ट्रोस्कोपी, लैप्रोस्कोपी, कोलोस्टोमी या गैस्ट्रोस्टोमी। तो एब्डोमिनल वॉल से होकर एब्डोमिनल आंखों को देखना लैप्रोस्कोपी कहलाता है। Option B is the right answer. Next question है, अमाशय को विजुअलाइज करना क्या कहलाता है? गैस्ट्रोस्कोपी, लैप्रोस्कोपी, कोलोस्टोमी या गैस्ट्रोक्टोमी। तो अमाशय को विजुअलाइज करना गैस्ट्रोस्कोपी कहलाता है। Option A is the right answer. Next question है, शरीर के मल को बाहर निकालने के लिए एब्डोमिनल वॉल के अग्रभाग में छिद्र बनाकर कोलन के एक भाग को सतह पर लाना क्या कहलाता है? लैप्रोटोमी, कोलोस्टोमी, कोलोनोस्कोपी या कोलोपोरेकी। शरीर के मल को बाहर निकालने के लिए एब्डोमिनल वॉल्व के अग्रभाग में छिद्र बनाकर कोलन के एक भाग को सतह पर लाना कोलोस्टोमी कहलाता है। Right answer option B.
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया गैस्ट्रिक अल्सर की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है? गैस्ट्रोस्कोपी, गैस्ट्रेक्टोमी, ब्रोंकोस्कोपी, गैस्ट्राइटिस। तो गैस्ट्रोस्कोपी का प्रयोग गैस्ट्रिक अल्सर की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कौन सी विधि अल्सरेटिव कोलाइटिस का पता लगाने के लिए किया जाता है? कोलोस्टोमी, कोलोनोस्कोपी, कोलेकोक्टोमी या कॉलपोरेकी। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, कोलोनोस्कोपी अल्सरेटिव कोलाइटिस का पता लगाने के लिए किया जाता है। Option B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कोलोस्टोमी का क्या उद्देश्य है? मल को शरीर से बाहर निकालना, आंत में घाव को भरने में मदद करना, आमाशय से विषैले पदार्थों को बाहर निकालना, दोनों ए तथा बी। तो कोलोस्टोमी का उद्देश्य मल को शरीर से बाहर निकालना, आंत में घाव को भरने में मदद करना। So right answer option number D, A एवं बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस का क्या अर्थ है? इसके ऑप्शन है, प्लूरल तरल निकालने के लिए छाती की वॉल में होकर प्लूरल कैविटी में नीडल डालना, पेरिटोनियल कैविटी से परिरक्षण के लिए पेरिटोनियम द्रव्य निकालना, लंबर क्षेत्र में सेरिब्रोस्पाइनल द्रव्य निकालना या लंबर क्षेत्र में लंबर पंक्चर नीडल द्वारा पोषक तत्व प्रवेश करना। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस का अर्थ पेरिटोनियल कैविटी से परिरक्षण के लिए पेरिटोनियम द्रव्य निकालना। Option B is the right answer. Next question है, एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस के लिए कौन सी सामान्य साइट है? इसके ऑप्शन है अम्बिलिकस के ऊपर, सिम्फाइसिस प्यूबिस के ऊपर, सिम्फाइसिस प्यूबिस एवं अम्बिलिकस के मध्य मिड लाइन पर या सिम्फाइसिस प्यूबिस के ठीक नीचे। एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस के लिए सामान्य साइट सिम्फाइसिस प्यूबिस एवं अम्बिलिकस के मध्य मिड लाइन पर। Right answer option C. Next question है, पेरिटोनियल द्रव को बैक्टीरियोलॉजिकल अध्ययन के लिए कौन सा डायग्नोस्टिक टेस्ट काम में लाया जाता है? इसके ऑप्शंस हैं थोरेसेंटेसिस, ब्रोंकोस्कोपी, एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस या लंबर पंक्चर। तो पेरिटोनियल द्रव की बैक्टीरियोलॉजिकल अध्ययन के लिए एब्डोमिनल पैरासेंटेसिस डायग्नोस्टिक टेस्ट काम में लाया जाता है। Option C is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
लीवर बायोप्सी के लिए सबसे कॉमन साइट कौन सी है? लंबर क्षेत्र, सेक्रल क्षेत्र, अम्बिलिकल क्षेत्र या हाइपोकॉन्ड्रियल क्षेत्र। तो लीवर बायोप्सी के लिए सबसे कॉमन साइट हाइपोकॉन्ड्रियल क्षेत्र होगा। Correct answer option D. अगला क्वेश्चन है, लीवर बायोप्सी लेने का कॉन्ट्रा इंडिकेशन है प्रोथ्रोम्बिन टाइम का अधिक होना, लीवर कैंसर, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया या उपयुक्त सभी। तो लीवर बायोप्सी लेने के लिए कॉन्ट्रा इंडिकेशन प्रोथ्रोम्बिन टाइम का अधिक होना, लीवर कैंसर, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, उपयुक्त सभी है। Option D is the right answer. Next question है, डायग्नोस्टिक उद्देश्य से ऊतकों को निकालना एवं उनका परिरक्षण करना क्या कहलाता है? कल्चर, बायोप्सी, सोनोग्राफी या एमआरआई। तो डायग्नोस्टिक उद्देश्य से ऊतकों को निकालना एवं उनका परिरक्षण करना बायोप्सी कहलाता है। Option B is the right answer. Next question है, कोशिका की संख्या में कमी की वजह से ऊतक या अंग का साइज कम हो जाना क्या कहलाता है? हाइपरट्रॉफी, एट्रोफी, हाइपोट्रॉफी या हाइपोप्लेसिया। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा कि कोशिकाओं की संख्या में कमी की वजह से ऊतक या अंग का साइज कम हो जाना हाइपोट्रॉफी कहलाता है। Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, आमाशय को अंदर से देखने के लिए कौन सा डायग्नोस्टिक टेस्ट काम में लिया जाता है? इसके ऑप्शन है गैस्ट्रोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी, गैस्ट्रोटोमी या एक्सरे। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा कि आमाशय को अंदर से देखने के लिए गैस्ट्रोस्कोपिक डायग्नोस्टिक टेस्ट किया जाता है। Right answer option A. Next question है, डिसफंक्शनल यूटेराइन रुधिरस्राव के दौरान कौन सा डायग्नोस्टिक एड प्रयोग में लाया जाता है? इसके ऑप्शन है laparotomy, D and C, colonoscopy, sigmoidoscopy. तो डिसफंक्शनल यूटेराइन रुधिरस्राव के दौरान कोलोनोस्कोपी और सिग्मोइडोस्कोपी का उपयोग किया जाता है। Option B is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा डायग्नोस्टिक एड नहीं है? Laparoscopy, bronchoscopy, x-ray, tubectomy. Sir correct answer option D हो जाएगा, ट्यूबेक्टोमी एक डायग्नोस्टिक एड नहीं है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बेरियम निगलने के लिए निम्न में से कौन सा घोल काम में लिया जाता है? Barium chloride, barium nitrate, barium sulphate या बेरियम साइट्रेट। तो बेरियम निगलने के लिए बेरियम सल्फेट का घोल काम में लाया जाता है। Option C is the right answer. Video अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। और तैयारी को अच्छे से करना है तो आप हमारे ऐप के साथ जुड़ जाएं, वहां पे आपको पेड कोर्स मिल जाएगा बहुत ही सस्ते में। और अगर Pdf डाउनलोड करना है तो वो भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार दस हज़ार क्वेश्चन के साथ। अगर ये Pdf आप पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पर संपर्क करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।